आईएमडीबी पर इतनी ज्यादा रेटिंग देखकर तो अपने आप को मैं रोक ही नहीं पाया कि भैया ये Anime सीरीज तो मुझे देखनी ही होगी। तो आज की इस वीडियो में बात करेंगे spy spy X spy x family anime series के बारे में। अभी जब तक इसकी वीडियो बना रहा हूं, इसके ऊपर वीडियो बना रहा हूं, इसके दस एपिसोड यानी नौ एपिसोड आ चुके होंगे, लेकिन मैंने नौ एपिसोड नहीं देखे, मैंने सिर्फ पांच एपिसोड देखे। शुरुआत में जब इसका फर्स्ट एपिसोड देखा था तो लगा था कि यार फट नहीं इसकी वीडियो बनानी चाहिए क्योंकि मुझे बहुत ज्यादा पसंद आया था। फिर इतना ज्यादा पसंद आ गया था कि यार लगा कि एक और एपिसोड देख लेते हैं, और देखते देखते इसके पांच एपिसोड भी जाते हैं, जिससे पता चलता है कि भाई साहब कितनी बढ़िया एक ये Anime सीरीज है। खैर स्टोरी पर फोकस करते हैं। एक स्पाई होता है यानी एक जासूस होता है जिसका नाम Twilight है, शायद Twilight है क्योंकि सब टाइटल में तो Twilight ही लिखा आ रहा था। फिर उसको एक मिशन दिया जाता है, किसी व्यक्ति को पकड़ना या मारने का उसको एक मिशन दिया जाता है, लेकिन उस मिशन को कंप्लीट करने के लिए इसको एक इसके पास एक फैमिली होनी जरूरी है। तो एक बच्ची को अडेप्ट करता है जिसका नाम होता है Anya. अब इसके पास एक पावर है, पावर यह है कि वह लोगों के दिमाग को पढ़ सकती है कि उनके दिमाग में क्या चल रहा है, लेकिन ये किसी को बताती नहीं है क्योंकि इसके पीछे एक रीजन है। खैर जब आप ये सीरीज देखोगे तब आपको पता चल जाएगा। और फिर ये एक लड़की से शादी, झूठ मूठ की एक शादी भी करता है जो एक तरीके से कातिल है। मतलब तीनों मिलकर एक ऐसी फैमिली बना रहे हैं जहां पर ये एक दूसरे को अपनी रियल आइडेंटिटी बताई नहीं है। हाँ, उस छोटी बच्ची यानी Anya को तो पता होता है कि दोनों कौन है, एक जासूस है और एक कातिल है, लेकिन उनकी जैसी एक फैमिली हमारे सामने बनकर आती है, बहुत एक इंटरेस्टिंग, एक फनी, एक इमोशनल चीजें हमारे सामने आती हैं जो बहुत अच्छा लगता है। देखो इसके फोर्थ एपिसोड को मैं कहूंगा कि चुमेश्वर लेवल का वो एपिसोड था, मुझे इतनी ज्यादा हंसी आई उसके अंदर, इतना फनी, इतना कॉमेडी वे में वो चीजें हमारे सामने रखी गई हैं। डेफिनेटली उसके अंदर इमोशन भी है, फनी के साथ साथ इमोशनल एंगल भी इसके अंदर रखा गया और बहुत अच्छे से वो चीजें हमारे सामने आती हैं। कहीं कहीं पर तो हम इतने ज्यादा उदास हो जाते हैं, खासकर Anya जो करेक्टर है वो आपको बहुत ज्यादा प्यारा लगेगा, इतना बढ़िया करेक्टर है, जैसे वो बिहेव करता है और जैसे वो बातें, जैसे उसकी डायलॉग हैं वो बहुत आपको पसंद आएगा, जैसे उसकी हरकतें हैं। फिर यहां पर जो ये दो बाकी करेक्टर हैं, खासकर इसमें जो फीमेल करेक्टर है, जो एक assassin, उसका नाम मुझे प्रिंसेस ऐसे कुछ करके है, प्रिंसेस मुझे नाम याद नहीं आ रहा, जो ये वाला जो करेक्टर है इसके ऊपर इतना अभी तक फोकस नहीं किया गया है। जो स्पाई है, जो Twilight है, उसके ऊपर ज्यादा फोकस हो रहा है, ज्यादा मतलब कि उसका थोड़ा बहुत हमें बैकग्राउंड एक झलक देखने को मिलती है कि उसका बचपन में कैसा था। अभी फिलहाल करेक्टर डेवलपमेंट तो अभी है नहीं यहाँ पर, आने वाले टाइम में अभी जो एपिसोड हैं बचे हुए हैं जो भी आगे आ रहे हैं, मे भी हमें करेक्टर डेवलपमेंट देखने को मिले और जैसे इनके बीच की जो एक एंगल, जो एक फैमिली वाला एंगल निकल के आता है वो कैसे आगे बढ़ता है और इनको फैमिली का एहसास कैसे होता है, तो ये सब चीजें हमें देखने को मिलेंगी। खैर ये पूरे जो पांच एपिसोड है मुझे बड़े ही अच्छे लगे। एक स्माइल मेरे पूरे इस, आ, मतलब कि दोनों के दौरान की जो जर्नी रही है इन पांचों एपिसोड के दौरान रही है, मुझे बहुत अच्छा मजा आया मतलब देखते वक्त कि जो एक फैमिली बन रही है, तीनों एक अलग अलग बैकग्राउंड से आ रहे हैं और तीनों अपनी आइडेंटिटी छुपा रहे हैं और लेकिन तीनों को एक साथ रहना बहुत अच्छा लग रहा है। वो देखकर आपको एक सुकून मिलेगा। एक फैमिली की जो वैल्यू होती है ये तीनों आपको बताएंगे कि इनके पास फैमिली नहीं थी, अकेला रहना कितना मुश्किल होता है, कितना तन्हाई होती है। खासकर अब जब Anya का जब फेस देखते हैं या फिर कहें कि तीनों की जैसे आप फेस देखते हैं, सारा टाइम ये एक दूसरे एक अपने ही काम में बिजी होते हैं, लेकिन जब वो एक साथ आते हैं, एक ही छत के नीचे होते हैं, तो उनके बीच का जो प्यार आता है वो सामने, वो बहुत अच्छा लगा मुझे। तो कुल जमा बात यह है कि पांचों एपिसोड मुझे, मैंने कब ये बीत गए पता ही नहीं चला। सबसे अच्छी बात ये होती है किसी भी एक एंटरटेनमेंट की या फिर किसी भी कंटेंट की कि हमें वो इतना अपने अंदर इंगेज कर लेता है कि कब टाइम बीत जाता है वो पता ही नहीं चलता। इवन मेरे अंदर अभी इतना ज्यादा हो रहा है कि यार जैसे तैसे ये वीडियो खत्म करूं आप लोगों को बताकर, मुझे कितना ज्यादा अच्छा लगा है, जल्दी से जाके इसका सिक्स्थ एपिसोड देखूं और जितने भी एपिसोड बचे हुए इवन वो सारे मैं देख लूं। तो मुझे तो बहुत ज्यादा पसंद आया। एनिमेशन इसकी काफी ज्यादा अच्छी है, बैकग्राउंड म्यूजिक जो इसके अंदर यूज किया गया है वो भी बहुत अच्छा है। सिर्फ एक करेक्टर डेवलपमेंट है, उम्मीद करता हूं कि आने वाले टाइम में भी करेक्टर डेवलपमेंट हमें देखने को मिले। अगर आप लोगों ने ये Anime सीरीज देखी है तो प्लीज कमेंट सेक्शन में बता देना कि आप लोगों को कैसी लगी। अगर नहीं देखी है तो जाकर अभी देखो, फर्स्ट एपिसोड ही देख लेना, डेफिनेटली आपको बहुत ज्यादा पसंद आने वाली है। तो अभी इतना ही रखते हैं आज के लिए। जब ये सीरीज कंप्लीट होगी तब हम इसके लिए अलग से एक पूरा कंप्लीट रिव्यू लेकर आएंगे। तो बस लेके क्या आएंगे, मैं ही लेकर आने वाला हूं। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।